नमस्कार, मैं Abhimanyu Dahiya, लेक्चरर Geography, आप सबका आज के व्याख्यान में स्वागत करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, आज हम इस व्याख्यान में class 12th geography multiple choice questions की जो सीरीज कर रहे हैं, ये इसका आखिरी व्याख्यान है। इसके अंतर्गत हम लगभग 5 या 6 पार्ट्स में पहले ही बहुत सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कवर कर चुके हैं। इसमें आज हम एक तो बीच में एक पेज रह गया था उसको कवर करेंगे और लास्ट में, अ, 304 या 5 से लेकर और 315 यानी 315 तक के क्वेश्चन करते हैं। और मेरा मानना है कि यदि आपने इन सभी सीरीज को अच्छे ढंग से कवर कर लिया तो प्लस टू क्लास Geography के लगभग हर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को आप जानते होंगे, सीख चुके होंगे। तो पहला क्वेश्चन करते हैं आज के लिए। 268 क्वेश्चन नंबर है, इनमें से कौन सा मुक्त व्यापार क्षेत्र नहीं है? कांडला, मुंबई, विशाखापट्टनम, त्रिवेंद्रम। तो इनमें से त्रिवेंद्रम नहीं है। नेक्स्ट कहता है निम्नलिखित पत्तनों को उत्तर से दक्षिण की ओर व्यवस्थित क्रम में कौन सा कूट दर्शाता है? कुछ पोर्ट्स दिए गए हैं और नीचे कोड दिए गए हैं। आपने बताना है कि उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर इनका सही सीक्वेंस क्या है। एक आता है एक कोची, दो मार्मागांव, तीन नवासेवा और चार न्यू मैंगलोर। अब कोड देखिए तो सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि सबसे नॉर्थ में कौन सा है। इनमें से यदि हम देखें तो सबसे नॉर्थ में है नहवा सेवा, फिर आएगा मार्मागांव, फिर आएगा न्यू मैंगलोर और फिर आएगा कोची। 3 2 4 1, 3 2 4 1, तो ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट कहता है भारत के कोलकाता, कांडला, मुंबई और विशाखापट्टनम बंदरगाहों में से कौन सा एक आयात नौभार इंपोर्ट कार्गो का उच्चतम टन भार संभालते हुए भारत का सबसे सुरक्षित बंदरगाह है? कोलकाता, कांडला, मुंबई, विशाखापट्टनम। तो सबसे सुरक्षित बंदरगाह है विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश में है ये। अ, डॉल्फिन रेंज नाम की एक हिल एरिया है, उसके पीछे है ये। तो ये तूफानों से बचा रहता है और ये सबसे ज़्यादा बाहर से आने वाले जो कार्गो शिप होते हैं उनके भार को वहन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है इंदिरा गांधी नहर, जिसे राजस्थान नहर के नाम से भी जाना जाता है, का उद्गम स्थल है फरक्का बैराज, हरीके बैराज, भाखड़ा बांध, टिहरी बांध। तो राइट आंसर क्या आएगा? हरीके बैराज, जहां पर सतलुज और ब्यास रिवर मिल जाती हैं। ये पंजाब में है, बठिंडा के पास।
नेक्स्ट कहता है इनमें से कौन से दो राज्य कावेरी जल विवाद से संबंधित हैं? कर्नाटक और तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल, केरल और तमिलनाडु, तमिलनाडु और तेलंगाना। राइट आंसर क्या आएगा? कावेरी नदी के जल के बंटवारे को लेकर इनका विवाद है, तो वो है कर्नाटक और तमिलनाडु। नेक्स्ट कहता है इनमें से कौन सा जलाशय चंबल नदी से संबंधित नहीं है? गोविंद सागर, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर, गांधी सागर। क्या आएगा सही उत्तर? That is Govind Sagar. Govind Sagar जो है भाखड़ा डैम के पीछे के जलाशय को बोला जाता है। गुरु गोविंद सिंह के नाम पर इनका नाम गोविंद सागर रखा गया है। बाकी के तीनों जो हैं वो चंबल नदी पर बने हुए अलग-अलग जलाशय हैं। नेक्स्ट कहता है इनमें से कौन सा शहर गंगा के तट पर नहीं बसा है? कानपुर, पटना, बरौनी, दिल्ली। तो इनमें से कौन सा नहीं बसा है? वो है दिल्ली। दिल्ली यमुना नदी के किनारे पर है, न कि गंगा के किनारे पर। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं 305। निम्नलिखित में से किस में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? दिल्ली, चंडीगढ़, गोवा, हिमाचल प्रदेश। तो क्या आएगा आंसर? इनमें से पूछा गया है, क्योंकि यहाँ पर दिल्ली भी है तो इनमें सबसे ज़्यादा दिल्ली में परसेंटेज है, दूसरे स्थान पर चंडीगढ़ है। यदि राज्यों की बात होती तो गोवा आता, और यदि सबसे कम की बात आती तो फिर हिमाचल प्रदेश आंसर आता। तो चार ऑप्शन इस प्रकार से यहाँ पर डाले गए हैं। दिल्ली सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है, चंडीगढ़ में सेकंड हाईएस्ट अर्बन पॉपुलेशन है इंडिया में, स्टेटों में गोवा में सबसे ज़्यादा है और हिमाचल में सबसे कम है। यहाँ पर जो रूरल पॉपुलेशन है, ग्रामीण जनसंख्या, वो सर्वाधिक है। नेक्स्ट कहता है सड़क परिवहन मंत्रालय की वार्षिक रिपोर्ट 2010-11 के अनुसार निम्नलिखित में से किस सड़क वर्ग का प्रतिशत भारत की कुल सड़कों की लंबाई के संदर्भ में सर्वाधिक है? नेशनल हाईवे यानी राष्ट्रीय महामार्ग, स्टेट हाईवे यानी राज्य महामार्ग, प्रमुख जिला सड़कें मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड्स, और डी कहता है ग्रामीण सड़कें विलेज रोड्स। तो राइट आंसर इज सी भाग। लगभग साठ बासठ प्रतिशत जो सड़कों की लंबाई का है वो भाग अकेले जिला सड़कों का है। नेक्स्ट कहता है निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रति सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में सड़क घनत्व सर्वाधिक है? केरल, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। क्या आएगा right answer? Right answer is Kerala.
नेक्स्ट कहता है, निम्नलिखित रेल मंडलों एवं इनके मुख्यालयों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कोड के अनुसार इनका पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम बताइए। एक कहता है नॉर्दर्न रेलवे नई दिल्ली, सेकंड कहता है नॉर्दर्न सेंट्रल प्रयागराज या इलाहाबाद, तीसरा कहता है north east eastern Gorakhpur, fourth कहता है north east frontier Maligaon Guwahati और फिफ्थ कहता है नॉर्थ वेस्टर्न जयपुर। सामने जो है इनके हेडक्वार्टर दिए गए हैं, तो इनका पश्चिम से पूर्व की ओर यानी ऐसे सीक्वेंस आपने बताना है। तो सबसे पश्चिम में है नॉर्थ वेस्टर्न जयपुर, फिर उसके बाद आएगा इनमें से दिल्ली, यानी पाँच एक। तो पाँच और एक का सीक्वेंस यदि हम देखेंगे तो ये बन जाएगा। पाँच सबसे पश्चिम में है, फिर नॉर्थन रेलवे ये दिल्ली है, फिर नॉर्थ सेंट्रल आएगा, फिर नॉर्थ ईस्टर्न आएगा, फिर नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर आएगा। तो ये डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 309 है, इनमें से कौन सा राज्य कोंकण रेलवे में भागीदार नहीं है? कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र, केरल। कोंकण रेलवे जो इंजीनियरिंग का करिश्मा भी कहलाता है और मुंबई से, मुंबई के पास रोहा है, वहाँ से लेकर मैंगलोर तक ये रेलवे रूट जाता है वेस्टर्न घाट के पास से। तो इनमें से कौन सा राज्य इसमें शामिल नहीं है? वो है केरल। नेक्स्ट कहता है इनमें से किसे क्वीन ऑफ अरेबियन सी, अरब सागर की रानी कहा जाता है? Tuticorin, Kochi, Mangaluru, Marmagao. Right answer is Kochi, B भाग, बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की सीरीज का लास्ट पेज रहेगा, तो हम धीरे धीरे करके पूरे सिलेबस से लगभग 315 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आज अध्ययन कर लेंगे। रिगर मृदा, रिगड़ सॉइल का संबंध किस फसल से है? चावल, पटसन, कपास, गन्ना। राइट आंसर इज कॉटन, कपास। रिगड़ मिट्टी कहा जाता है ब्लैक सॉइल को, जो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात में मिलती है और ज्वालामुखी विस्फोट के कारण फैले लावा से इसका निर्माण होता है, जिसको लोकल भाषा में रेगड़ सॉइल कहा जाता है। ये कॉटन सॉइल भी कहलाती है, कपास सबसे ज़्यादा होती है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है भारत में कौन सी फसल सर्वाधिक क्षेत्र पर बोई जाती है? गेहूं, जौ, ज्वार, चावल। इनमें से सबसे ज़्यादा बड़े एरिया पर बोई जाती है चावल।
नेक्स्ट कहता है पारादीप बंदरगाह का विकास किन बंदरगाहों का भार कम करने के लिए किया गया था? पारादीप जो पोर्ट है वो उसका डेवलपमेंट क्यों किया गया? कोलकाता हल्दिया का भार कम करने के लिए, चेन्नई इंदौर का भार कम करने के लिए, विशाखापट्टनम कोलकाता का भार कम करने के लिए या मुंबई न्हावा शेवा का भार कम करने के लिए। Right answer is option C. देखो जो कलकत्ता है उसका भार कम करने के लिए इलाहाबाद, अ, हल्दिया बंदरगाह बनाई गई, चेन्नई का भार कम करने के लिए इंदौर बनाई गई, मुंबई का भार कम करने के लिए न्हावा शेवा पोर्ट बनाया गया और पारादीप जो है उड़ीसा राज्य में है, चिल्का झील के पास, महानदी के डेल्टा के पास, ये विशाखापट्टनम और कोलकाता के बीच में है, जो इन दोनों का भार वहन करती है। नेक्स्ट कहता है भारत के किस राज्य में कहवा, रेशम, रबड़ और तंबाकू की खेती की जाती है? यानी ये चारों फसलें एक ही राज्य में होती हैं, वो कौन सा राज्य है? केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, ओडिशा। राइट आंसर क्या आएगा? That is Karnataka. Karnataka जो है कॉफ़ी उत्पादन के लिए, सेरीकल्चर यानी रेशम के कीड़े पालने के लिए, रबड़ उत्पादन के लिए और तंबाकू की खेती के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट कहता है निम्नलिखित में से कौन सी एक कंपनी का संबंध बॉक्साइट एवं एल्यूमिनियम से नहीं है? बालको, नालको, हिंडालको, टेलको। क्या आएगा सही उत्तर? इनमें से ऑप्शन डी का संबंध इनसे नहीं है। बालको का मतलब होता है Bharat aluminium corporation limited, NALCO का मतलब है नेशनल एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन और हिंडालको का मतलब है हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कंपनी। टेलको जो है ये इनसे संबंधित नहीं है। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये था आपका class 12th multiple choice question की सीरीज। आप इनको अच्छे ढंग से रिवाइज करिए। सभी जो पार्ट्स अन्य बनाए गए हैं वीडियो के, तो वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में सभी सातों के सातों पार्ट्स का लिंक दे दूंगा। आप मेरे WhatsApp group को भी ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप जो हैं मेरे ब्लॉग के माध्यम से इन क्वेश्चंस को ले भी सकते हैं कि यदि आप उस पर प्रैक्टिस करना चाहें तो मैं वहाँ पर इनको डाल दूंगा। कुछ ऑलरेडी अवेलेबल हैं, बाकी के अपडेट भी कर दूंगा। Thanks, have a nice day.